हाय फ्रेंड्स, आपने एकदम सही देखा थंबनेल में कि आप एक ग्रेजुएट हो, अगर आपके पास 60% मार्क्स नहीं है, still you can become an officer in Regulatory Body. Yes, you heard me right. ऐसे अपॉर्चुनिटीज को बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहिए। तो क्या है वो अपॉर्चुनिटी, बात करेंगे इस छोटे से वीडियो में। So friends, very good afternoon and welcome to ixamBee। सबसे पहले हम बात करेंगे Regulatory Bodies की। जैसे कि आपको पता है, जब मैं Regulatory Body या ये वर्ड आप कहीं पे भी सुनते हो, सबसे पहले आपके दिमाग में आता है आरबीआई, ठीक है। और जबकि बात यहाँ पे मैंने किस चीज की है, एलिजिबिलिटी की। तो एलिजिबिलिटी पे बात करते हैं कि आरबीआई के एग्जाम में एलिजिबिलिटी क्या है। देखो, बड़ा ही सिंपल सा एलिजिबिलिटी है इनका, ग्रेजुएशन इन एनी डिसाइपल, ठीक है, विथ मिनिमम 60% मार्क्स। यहाँ पे S T, S C, P W D applicants को 50% है, मतलब देयर इज ए क्राइटेरिया, चाहे 60% हो 50% हो, there is a criteria. I hope it's pretty much clear. Video बहुत छोटा सा होगा क्योंकि मैं आपको सिर्फ उतना ही बताऊंगा जितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आपके पास अगर 60% नहीं है तो आप आरबी, आरबीआई जैसे एग्जाम के लिए एलिजिबल नहीं हो, कंसिडरिंग है ना 60%, मतलब यूआर को कंसिडर करते हुए अगर मैं बोलूं कि 60% नहीं है तो आप आरबीआई के लिए एलिजिबल नहीं हो। अब Regulatory Body में नेक्स्ट, ये तो हो गया मनी मार्केट का रेगुलेटर आरबीआई, है ना। अब कैपिटल मार्केट के रेगुलेटर के बारे में बात करते हैं, दैट इज सेबी। देखो सेबी की एलिजिबिलिटी, सेबी में अभी 62 वैकेंसी आया है, जैसा कि आपको पता है। फुल नोटिफिकेशन अभी तक रिलीज नहीं हुआ है, लेकिन सेबी ने बताया है कि 62 जनरल के लिए दे विल टेक, राइट। तो इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में क्या बताया, सिंपल बात है, देखो मास्टर डिग्री, तो मतलब यहाँ पे ग्रेजुएशन में कितने परसेंटेज है उस क्राइटेरिया को लाना ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, मास्टर डिग्री मांग लिया है। I am considering that you are a graduate without 60%, मतलब 60% नहीं है आपके पास, तो उस कंडीशन पे आप सेबी के लिए एलिजिबल नहीं हो। हाँ, लेकिन आपके पास मास्टर डिग्री है तो फिर कोई परसेंटेज क्राइटेरिया नहीं है, तो फिर आप एलिजिबल बन जाते हो। ना ही ग्रेजुएशन में कोई परसेंटेज क्राइटेरिया है, ना ही मास्टर डिग्री में कुछ है, ठीक है। तो यहाँ पे आप अभी तक हमने ये देखा कि ना आप आरबीआई के लिए एलिजिबल हो, ना आप सेबी के लिए एलिजिबल हो, लेकिन एलिजिबल हो किसके लिए, जो कि ये वीडियो का पूरा संदर्भ है कि डोंट मिस दिस अपॉर्चुनिटी। तो ये किस अपॉर्चुनिटी की बात कर रहा हूँ, देखो मैं अपॉर्चुनिटी की बात कर रहा हूँ IFSCA की, ठीक है। जैसे कि आपको पता है IFSCA में नोटिफिकेशन अभी कुछ दिन पहले रिलीज हुआ है, टोटल 10 वैकेंसी है, ठीक है। तो इस 10 वैकेंसी में आप अच्छे से देखो, यहाँ पे ना उन्होंने बहुत सारे चीजों को लिख के रखा है। ये पिछले साल भी था एंड एक कंफ्यूजन इससे क्रिएट होता है, there is no doubt in it, आपको भी हुआ, मुझे भी हुआ, सबको हुआ। लेकिन पिछले साल IFSCA ने क्लियर कर दिया था कि एनी ग्रेजुएट कैन अप्लाई और कोई परसेंटेज क्राइटेरिया नहीं है। यहाँ पे देखो कोई परसेंटेज क्राइटेरिया लिखा हुआ नहीं है, ठीक है। अब आप मैं आपको नोटिफिकेशन का ही एक लाइन दिखाता हूँ। आप देखो यहाँ पे ना छोटा-छोटा करके क्या लिखा हुआ है, और लिखा हुआ है।
क्या लिखा हुआ है? और। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? यहाँ पे भी देखो और लिखा हुआ है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? और लिखा हुआ है। तो यहाँ पे अगर मैं IFSCA जनरल की बात करूँ, अभी लास्ट वाले लाइन को पढ़ते हैं, बैचलर डिग्री इन लॉ, ठीक है, तो लीगल का भी वैकेंसी है इसलिए उन्होंने लॉ के बारे में लिखा, और any other discipline from a recognised university, बस इतने से लाइन को पढ़ो, any other discipline from a recognised university. इससे क्या क्लियर हो जाता है? इससे सिंपल बात ये क्लियर हो जाता है कि इसमें कोई भी ग्रेजुएट एलिजिबल है and without any percentage criteria. Let me repeat once again, IFSCA में आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री है, विदाउट एनी परसेंटेज क्राइटेरिया आप अप्लाई कर सकते हो, आप अच्छे से पढ़ के इस एग्जाम को पास कर सकते हो and IFSCA will give you similar status as of RBI SEBI, क्योंकि ये भी खुद में रेगुलेटर है। हाँ, बॉडी नया है, मतलब आप आरबीआई की बात करोगे ना तो आरबीआई को हर कोई पहचानेगा, मतलब in, in everyone's life there is a RBI, there is a part of RBI. आपके जेब में जो करेंसी नोट है आप उसको निकालो, उसमें लिखा हुआ है भारतीय रिजर्व बैंक, है ना, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो RBI is part of everyone's life, इसलिए आरबीआई को हर कोई पहचानता है। सेबी को भी आज के दिन में स्टॉक मार्केट की वजह से बहुत सारे लोग जानने लगे हैं, ठीक है। भले ही एक कॉमन मैन ये ना समझे Regulatory Body क्या है, क्या सेबी क्या करता है, लेकिन ये समझ में आता है कि सेबी एक पावरफुल बॉडी है, ठीक है। मैं स्टूडेंट्स कम्युनिटी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इन जनरल बात कर रहा हूँ। लेकिन जहाँ पे IFSCA की बात आती है तो शायद IFSCA स्टूडेंट कम्युनिटी में भी ये समझ नहीं है कि IFSCA का एक्चुअली रोल क्या है। मतलब unless you know what is GIFT CITY, unless you know what is IFSC, मतलब इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर। तो मैंने कल एक वीडियो बनाया, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अगर आपको GIFT CITY, IFSCA और आईएफएससी ये सारा चीज समझना है तो आप उस छोटे से वीडियो को देख सकते हो, 5 मिनट का वीडियो है, उसमें सारा डिटेल आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं स्टेटस की। देखो स्टेटस में IFSCA एक नया ऑर्गेनाइजेशन जरूर है, लेकिन ये भी एक 2019 में पार्लियामेंट से पास हुआ कानून के तहत एक Regulatory Body है। And this is unified regulator. फिर से मैं वर्ड को रिपीट कर रहा हूं, this is a unified regulator. इसका मतलब क्या है? यूनिफिकेशन का मतलब यह है कि IFSCA के पास अपने ज्यूरिसडिक्शन में, मतलब जितने एरिया को IFSCA कवर करता है वहां पे IFSCA आरबीआई के पावर को भी होल्ड करता है, सेबी के पावर को भी होल्ड करता है, आईआरडीआई के पावर को भी होल्ड करता है, पीएफआरडीए के पावर को भी होल्ड करता है, ठीक है, और कुछ हद तक यूजीसी के पावर को भी होल्ड करता है। Yes, you heard me right, UGC.
राइट। तो IFSCA एक यूनिफाइड रेगुलेटर है, मतलब जैसे जैसे IFSCA बढ़ता जाएगा, बड़ा होता जाएगा, अपने काम को एक्सपैंड करता जाएगा, उतने पावर इसके रेगुलेटरी फोल्ड में ऐड होते जाएंगे। I hope you got that clarity. कुछ भी डाउट है तो बेटा कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, टाइप करो, अपने अपने डाउट्स को पूछो, मैं उसमें आपके हर सवालों का जवाब दूंगा, राइट। अब ये जो एनी ग्रेजुएट है ना, ये अभी भी आपके मन में डाउट है, इतना कुछ बोलने के बाद भी आपको शायद डाउट है कि सर इतना कुछ लिखा हुआ है, आप सिर्फ बोल रहे हो एनी ग्रेजुएट, इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, वो तो सीधा सीधा लिख देती एनी ग्रेजुएट। देखो कई बार ना उनके कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, वो फॉलो उन्हें करना पड़ता है। तो हम ये नहीं सोचेंगे कि उन्होंने ऐसा क्यों नहीं लिखा, हमारे समझ को हम अप्लाई करेंगे। देखो हमारे समझ के बाद भी एक चीज होता है लॉजिक, ये तो मैंने समझा दिया, यहाँ पे लिखा हुआ है, लेकिन अब लॉजिक की बारी आती है, तो क्या सच है क्या झूठ, इसका सीधा सिंपल है ना, मैंने कल ढूंढने की कोशिश की, तो देखो मैं आपको दिखा रहा हूँ, राइट। आप देखो अच्छे से, ये फॉर्म यहाँ पे मेरा ही नाम लिखा हुआ है, ये फॉर्म मैंने कल भरने की कोशिश की और इसमें ग्रेजुएशन में ना ड्रॉप डाउन मेनू में सारा ऑप्शन आ रहा है। देखो अगर ऑप्शन यहाँ मैच भी नहीं हुआ ना तो ये अदर्स का ऑप्शन है, और यहाँ पे जितने ऑप्शन है ना वो सारे कवर हो जा रहे हैं। यहाँ पे सारे, आपने इंजीनियरिंग किया, इंजीनियरिंग IT में डालोगे, आपने सीएस किया आप यहाँ डालोगे, आपने एमसीए किया है ना, या बीसीए किया कंप्यूटर एप्लीकेशन में डालोगे, आपने IT का कोई कोर्स कर रखा है बीएससी IT, आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में डालो, आपने लीगल लॉ किया है आप यहाँ डालो, आपने है ना बीए आर्ट्स में हिस्ट्री किया है, इकोनॉमिक्स किया है, या साइकोलॉजी किया है, है ना, या लाइफ साइंस किया है, कुछ भी किया है, आप ये आर्ट्स से भरो, आप एलिजिबल हो, है ना। I am sorry, life science BSc का पार्ट होता है, राइट। तो वहां पे आप बीएससी है तो आप साइंस में भरो, बीकॉम बीबीए है तो बीबीए है तो मैनेजमेंट में भरो, बीकॉम है तो कॉमर्स में भरो, एग्रीकल्चर मतलब अगर आप मतलब जो प्री एग्रीकल्चर टेस्ट होता है उसके थ्रू आपने एग्रीकल्चर बीएससी एग्रीकल्चर भी किया है तो भी आप एलिजिबल हो। मतलब एग्रीकल्चर के बाद भी आपको फाइनेंशियल सेक्टर में जा सकते हो इवन विदाउट हैविंग 60%। ये सारा क्राइटेरिया कौन देता है? IFSCA देता है। अब देखो, अब आप जो आपको क्लैरिटी मिल गई है, इसके बाद भी जो सारे डाउट्स बच जाते हैं ना, वो डाउट का जवाब देने के लिए आपके समक्ष आ रहे हैं none other than Sushil Ragade sir, है ना। Susheel रगाड़े सर के साथ मैं भी रहूंगा, सो that आपके जो भी डाउट्स हो हम इस सेशन में आपका पूरा कर सकते हैं। ये सेशन कब होगा? 30 तारीख को होगा, 8 बजे रात को। आप देख सकते हो ये पिछले साल का सिलेक्शन है, ऑल इंडिया रैंक जो है वो हमारे ही इंस्टीट्यूट से है, सबके फोटो के साथ सबका रैंक आप देख सकते हो, है ना। इनका सक्सेस स्टोरी भी है, वो मैं आगे बताता हूँ आपको।
अब सबसे बड़ा सवाल, सर सब तो आपने बता दिया कि हाँ मैं एलिजिबल हूँ, सपने तो मुझे दिखा दिए, इन सपने को पूरा कैसे करूँ? देखो पूरा करने के लिए आपको सिलेबस को समझना होगा, है ना, कि आपको पढ़ना क्या क्या है। देखो फेज वन, अभी सबसे पहले हम फेज वन की बात करते हैं, ठीक है। फेज वन में general awareness, English, quant reasoning है, जो आप कहीं ना कहीं ये प्रिपेयर कर ही रहे हो फॉर डिफरेंट एग्जामिनेशन, चाहे आप क्लरिकल की तैयारी कर रहे थे या आईबीपीएस पीओ की, एसबीआई पीओ की, या किसी और एग्जामिनेशन की, रेलवे की, ये क्वांट रीजनिंग इंग्लिश जी आप तो कर रहे हो। हाँ, एसएससी रेलवे की तैयारी कर रहे थे तो आप जनरल स्टडीज पढ़ रहे थे, लेकिन जनरल अवेयरनेस भी आप पढ़ रहे थे, तो वो सारा हेल्प आपको यहाँ मिल जाएगा। अब ये जो पोर्शन है ना, देखो ये दिखने में बहुत लंबा चौड़ा है, लेकिन ये इतना टफ नहीं है, राइट। अब जब मैं बोल रहा हूँ इतना टफ नहीं है तो मेरे बातों पे क्यों बिलीव करोगे? तो इसके लिए आपको क्या करना है ना, आपको प्रीवियस ईयर पेपर, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, previous year paper, previous year paper का को आप डाउनलोड करो और आप देखो ये पेपर टू में किस तरीके के सवाल आते हैं। आप खुद कन्विंस हो जाओगे कि सर ये तो ईजी है। इसमें सवाल जैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट में इसमें पूछ रखा है कि जेंडर इक्वालिटी का सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर कितना है, ऐसे सवाल आए हुए हैं, है ना। कॉमर्स मैनेजमेंट में सब इजी इजी सवाल आए हैं। तो हमारे अलग-अलग जो फैकल्टीज है, कॉमर्स के फैकल्टी सी ए प्रतीक सर, उसके बाद अमित परी सर ई एस आई के फैकल्टी, मैनेजमेंट के फैकल्टी, तो वो क्या कर रहे हैं ना, वो एक वीडियो बना रहे हैं अलग-अलग क्वेश्चंस को लेके वो डिस्कस करेंगे। तो आप उन सारे वीडियोस को देख सकते हो। वो वीडियोस आज शाम को आएँगे, कल आएँगे, उसमें आप देख सकते हो, ठीक है। सो, आ, अब ये है फेज टू। फेज टू में देखो डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश है और क्या है, ये कुछ IFSCA से जुड़ा हुआ चीजें हैं, तो इनको हम बाद में डिस्कस करेंगे। फिलहाल के लिए phase one is more important. Phase one देखो बाद में मैंने इसलिए बताया क्योंकि आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हो जो आरबीआई सेबी की तैयारी भी कर रहे हो। अब सबकी बात करते हैं, ठीक है। अभी तक हमने बात किया उन लोगों की जो ग्रेजुएट है और जिनके पास सिर्फ, अ, ग्रेजुएशन की डिग्री है और साठ परसेंट से नीचे है। अब सबकी बात करते हैं। तो सबकी बात जब करेंगे तो आप आरबीआई का फॉर्म भी भरने के लिए एलिजिबल हो, आप सेबी के लिए भी एलिजिबल हो। तो अब ये सबकी तैयारी एक साथ कैसे करें, सबका सिलेबस एक साथ कैसे है, कैसे है, तो उन सारे चीज़ों का डिस्कशन हम करेंगे अगले वीडियो में। मिलते हैं अगले वीडियो में। So thank you and all the best. But before I say good bye, let me show you all this things. देखो हमारे स्टूडेंट पिछले बार जो सेलेक्ट हो वो क्या बोल रहे हैं, राइट, ये सारा लिखा हुआ है। और वर्कशॉप के लिए जो लिंक है रजिस्टर करने का वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप उसे डाउनलोड करके, आ, मतलब वर्कशॉप को रजिस्टर करके आप हमसे डायरेक्टली बात करके आपने क्वेरीज को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। And always remember, we help you prepare fifty percent faster.